हे गाइस, स्वागत है आपका इस वीडियो में। हाल की जो बड़ी खबर है दोस्तों ये है कि जो Bangladesh का जो कंट्रोल है वो मोहम्मद यूनुस के हाथ में आ गया है। मतलब जितने भी अब कार्यवाही होगी, जितने भी कदम उठाए जाएंगे, मतलब सबसे जो पावरफुल इस समय जो Bangladesh के जो व्यक्ति हैं वो हैं मोहम्मद यूनुस। दरअसल दोस्तों हाल ही में आपको पता है कि शेख हसीना को गद्दी से हटा दिया गया है। अचानक से Bangladesh में परिवर्तन होता है। जो स्टूडेंट्स हैं उनके एक प्रदर्शन ने, मतलब छोटे से प्रदर्शन ने आगे चल के एक बड़ी भूमिका निभाई शेख हसीना को हटाने में। जो Bangladesh की जो पीएम है शेख हसीना को हटाने में एक अहम भूमिका निभाई। जो विद्यार्थी हैं उनके एक छोटे से प्रदर्शन ने आगे चल के एक बड़ी भीड़ का रूप ले लिया, जिसके बाद जो Bangladesh की पीएम है उनको हटा दिया गया। और सबसे बड़ी बात, जो Bangladesh के आर्मी चीफ हैं उन्होंने भी शेख हसीना को धोखा दे दिया, जिसकी वजह से उनको हटा दिया गया। तो दोस्तों आपको पता है कि Bangladesh की जो पीएम है शेख हसीना, वो सीधे भारत में आ जाती हैं, भारत में दिल्ली में आ जाती हैं। इसी के बाद जो यूनुस हैं, आपको पता होगा, उनको बुलाया जाता है और उनके हाथ में कंट्रोल दिया जाता है। तो दोस्तों इन्होंने ही कहा है मॉन्स्टर इज गॉन, मतलब मॉन्स्टर कह के पुकार रहे हैं जो शेख हसीना है उनको। और दोस्तों आपको ये भी बता दें कि आपको जैसे कि आपने खबरों में देख ही लिया होगा कि हिंदुओं पे लगातार अटैक हो रहे हैं Bangladesh में। इसको लेकर Bangladesh की जो गवर्नमेंट है, सरकार है, उन्होंने कहा है कि हम इसको रिसॉल्व करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। जो भी अल्पसंख्यकों पर अटैक हो रहा है उसको हम देख रहे हैं। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, जो ये घटना पूरी शुरुआत होती है वो क्यों होती है? दरअसल ये MartinsIsland को लेकर होती है। ये आइलैंड क्या है दोस्तों, इसके बारे में पहले जान लेते हैं। और आप जान लीजिए कि पूरी जो ये पूरा जो किस्सा, ये पूरा जो शेख हसीना को उनकी गद्दी से हटा दिया गया है, इसके पीछे यही सबसे बड़ा कारण माना जा रहा है। दरअसल यूएस की एंट्री होती है। ये आपको दिख रहा होगा, ये आइलैंड है दोस्तों। ये जो आइलैंड है MartinsIsland, MartinsIsland को दरअसल यूएस अपने कंट्रोल में लेना चाहता था। तो यूएस ने Bangladesh की जो पीएम है शेख हसीना से उनसे इजाजत मांगता है कि मुझे जो MartinsIsland है उसको अपने कंट्रोल में वहां पर अपना सैन्य अड्डा बनाने का इजाजत दिया जाए। लेकिन जो शेख हसीना होती हैं, आपको पता होगा Sheikh Hasina is very loyal to India, India के लिए वो बहुत ज्यादा लॉयल है, जिस वजह से शेख हसीना, आपको पता होगा कि ये जो MartinsIsland है दोस्तों, ये MartinsIsland मतलब बे ऑफ बंगाल में है। अगर वहां पर यूएस का कब्जा हो जाता है, मतलब अगर वहां पर यूएस आर्मी आ जाती है, तो सीधे तौर पर भारत में नजर रखा जा सकेगा यूएस के द्वारा। तो भारत की कई खुफिया जानकारी यूएस को भी मिल सकती है। इस कारण से शेख हसीना ने उनको मना कर दिया, सीधे तौर पर यूएस को मना कर दिया, जिसके बाद यूएस को ये बिल्कुल पसंद नहीं आया। और आप हाल में देख ही रहे हैं कि Bangladesh से शेख हसीना की छुट्टी हो चुकी है। अब बात करते हैं कि ये जो दोस्तों अल्पसंख्यक हैं, अल्पसंख्यकों पर कितने अटैक हुए हैं। ये तो दोस्तों मैं पुरानी बात बता रहा हूं, 205 अटैक तो हो चुके हैं, यानी 10 अगस्त तक दोस्तों 205 अटैक हो चुके हैं। जितने भी अल्पसंख्यक हैं बांग्लादेश में, यानी हिंदुओं की बात कर रहा हूं दोस्तों, हिंदुओं के प्रति जो बांग्लादेश की जनता है, आम जनता है, वहां के जो लोग हैं कट्टरपंथी, वो हिंदुओं के प्रति कड़े कदम उठा रहे हैं और दोस्तों हिंदुओं के घर जला दिए जा रहे हैं। इस कारण से भारी प्रदर्शन हो रहा है। आपको देश विदेश और बहुत जगहों से ये देखने को भी मिल रहा होगा। हिंदुओं ने, आपको याद होगा एक वीडियो आपने सामने आई थी जिसमें हरे कृष्णा हरे रामा का नारे भी लगा रहे थे एक साथ खड़े होके। अब बात करते हैं दोस्तों pm mlodi की और शेख हसीना की। आपको जैसे कि पता है कि शेख हसीना भारत में आ चुकी हैं, जिसके बाद जो फॉरेन अफेयर के जो एडवाइजर हैं, किसके, बांग्लादेश के दोस्तों, बांग्लादेश के एडवाइजर ने कहा है कि जो शेख हसीना भारत में जाके ठहरी हैं, इससे भारत और बांग्लादेश के रिश्ते इफेक्ट होंगे। मतलब बांग्लादेश और भारत के रिश्तों पे प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि भारत ने बांग्लादेश के पीएम को भारत ने शरण दिया है, जिस वजह से ऐसे कह रहे हैं बांग्लादेश के एडवाइजर कि भारत और बांग्लादेश के रिश्तों पर इफेक्ट पड़ सकता है। और आपको ये भी बता दें कि बांग्लादेश की जो पीएम है शेख हसीना, इन्होंने दोस्तों पहले तो बहुत ही मतलब इशारों में बात किया था कि यूएस उनके खिलाफ कुछ बड़े कदम उठा सकता है, यूएस उनको गद्दी से हटाने के लिए अलग-अलग प्रयास कर रहा है। लेकिन जब शेख हसीना भारत में आ जाती हैं, जब उनकी मतलब उनकी गद्दी चली जाती है, तो उन्होंने साफ तौर पर बता दिया है कि यूएस ने बड़ी भूमिका निभाई है उनके रिजाइन के प्रति, उनको हटाने के प्रति यूएस ने ही बड़ी भूमिका निभाई है। अब बात करते हैं pm mlodi की। pm mlodi ने हिंदुओं के प्रति क्या कहा है? pm mlodi ने ट्वीट करके कहा कि hope for a safety and protection of Hindus, मतलब pm mlodi ने उम्मीद किया है जो अभी के समय जो बांग्लादेश जिनके कंट्रोल में है, यानी यूनुस, मोहम्मद यूनुस, उनसे ये उम्मीद किया है कि जो हिंदू हैं, जो बांग्लादेश में हैं, उनके सेफ्टी और प्रोटेक्शन का, उनकी सुरक्षा का पूरी तरीके से ध्यान रखा जाएगा। जो बांग्लादेश की करंट सरकार का जो पूरी तरीके से कंट्रोल है यूनुस, वो पूरी तरीके से ध्यान रखेंगे, ये pm mlodi ने यूनुस से उम्मीद किया है। आगे बात करते हैं दोस्तों इजराइल को लेकर। आपको पता है कि इजराइल भारत का परम मित्र है, जैसे रसिया है दोस्तों। इजराइल ने, इजराइल के जो एम्बेसडर हैं यानी नाओर गिलोन, इन्होंने चिंता जाहिर की है क्योंकि लगातार जो हिंदुओं पर अटैक हो रहा है बांग्लादेश में, इसको लेकर नाओर गिलोन ने चिंता जाहिर की और कहा कि ये जो अटैक है ये पूरी तरीके से गलत है, मतलब हिंदुओं पे जो भी अटैक हो रहे हैं उसको लेकर पूरी दुनिया में नाओर गिलोन ने यानी इजराइल ने आवाज उठाई है और इसको पूरी तरीके से गलत बताया है। तो इजराइल ने भी दोस्तों हिंदुओं का साथ दिया है। और आगे बात करते हैं जो एक्स पीएम है यानी अब जो शेख हसीना है, इनके खिलाफ हाल की जो खबर है दोस्तों ये है कि इनके खिलाफ मर्डर चार्ज को लेकर इन्वेस्टिगेट हो रहा है, मतलब इनके खिलाफ जांच होने लगा है। न्यायालय ने ये जारी कर दिया है कि जो मर्डर है क्या शेख हसीना ने किया है, इसके लिए जांच बैठा दिया गया है दोस्तों बांग्लादेश में। अब बात करते हैं आगे कि जो यूनुस हैं, जहां पर रहते हैं, जहां पर उनका रेजिडेंस है dhaka, उसके करीब जो हिंदू हैं और जो आर्मी है और जो हिंदू हैं उनके बीच में दोस्तों क्लैश देखने को मिला है, जहां पर मोहम्मद यूनुस रहते हैं उसके करीब। I hope दोस्तों आपने जान लिया होगा कि ये जो पूरा मुद्दा है वो एक आइलैंड की वजह से शुरू होता। और आपको ये भी बता दें कि ऐसा माना जा रहा है कि म्यांमार का भी इसमें बड़ी भूमिका है। फिलहाल आपके हिसाब से क्या ऐसे कदम उठाने चाहिए जिनके जरिए जो हिंदू हैं बांग्लादेश में उनको सुरक्षित और किया जा सके। जय हिंद, जय भारत।